हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? आशा है कि आप स्वस्थ होंगे। चलो बेटा, आज की हमारी है Winter Vacation Assignment वाली आपकी है क्या है वर्कशीट। जैसे आपको क्या क्या activity मिली है holiday homework में, चलो वो देख लेते हैं। बेटा आपको क्या करना है, बेटा सबसे पहले क्या है ये फुलवारी वर्कशीट नंबर, ये फुलवारी वर्कशीट नंबर है जो आपको one, one hundred one, eleven ninety six आपको ऐसे ही वर्कशीट पेज नंबर लिखे हो जिसको आपको डन करना है। ये वर्कशीट नंबर है बेटा वन और one hundred one, eleven ninety six, जो आपको अपनी फुलवारी बुक में मिलेगा, आपको डन करना है। ये है आपकी activity. देखते हैं सबसे पहले activity में क्या करना है। एक गत्ते में कुछ मोटे मोटे छेद करके जिनमें से बच्चा आसानी से नाड़ा, रिबन, फीता निकाल सके, बच्चों को दे। आप बच्चों को फीता, रिबन, नाड़ा देकर उसमें छेदों में से परोने को कहें। बेटा आपको क्या करना है, एक गत्ता लेना है जिसमें बहुत मोटे मोटे छेद होंगे और आपने क्या कहा, फीता, रिबन जो आपके पास हो आसानी से जो आपको नाड़ा मिल जाए, आपको उन छेदों में से पिरोना है। सेकंड activity है, बाल्टी या टब को तीन कदम की दूरी पर रखें। आपको क्या करना है, एक बाल्टी लेनी है या कोई टब लेना है, अपने तीन कदम की दूरी पर रखोगे और उसको पुराने कागज से या पुराने अखबार से गोल बना, गेंद बनाओगे, कागज़ों से पांच गेंद बनाओगे और उसमें डालने को आप डालने की प्रैक्टिस करोगे कि आप टब में या बाल्टी में डाल पा रहे हो या नहीं। थर्ड activity है बच्चा हमारी, बच्चे का नाम एक कागज़ पर बड़ा बड़ा लिखकर हिंदी तथा अंग्रेजी दोनों भाषाओं में घर के किसी ऐसे स्थान पर चिपका दे इसमें बच्चा बार बार उसे देख सके। इससे बच्चे को उसके नाम की बनावट की पहचान हो जाएगी। देखो बेटा आपको क्या करना है, इसमें एक कागज़ पर अपना बड़ा बड़ा नाम लिखोगे इंग्लिश में और हिंदी में और ऐसी जगह चिपकाओगे जिससे आप बार बार उसे देख सको। देखने से क्या क्या होगी, अपनी आ, अपने नाम की जो स्पेलिंग है उसकी बनावट आसानी से सीख सकोगे। फिर हमारी फोर्थ activity कि बच्चों को अलग अलग वस्तुओं की आवाज़ सुनाएँगे, जैसे ताली की, चुटकी की, चाबी की, चम्मच की, कटोरी, गिलास इत्यादि की। उसके बाद आप बच्चे की आंखें बंद करवा दें। ये आंखें दोबारा सॉरी ये आवाज़ें दोबारा सुनाएं और उनसे आवाज़ों को पहचानने के लिए बोलें। देखो बेटा आपको क्या करना है, बहुत सारी चीज़ें लेनी है आपको। आप जैसे आपके पेरेंट्स ताली या बहन भाई ताली, चुटकी, गिलास, कटोरी कुछ भी आवाज़ कराएंगे, ठीक है। उसके बाद आप न, आप, जैसे आपको आपके पास ये सारी चीज़ें हैं, फिर आपको आंख बंद करनी है और बतानी है, जैसे कोई भी साउंड करेंगे इनमें से, गिलास को बजाना या चम्मच को या चुटकी बजाना, तो आप बताओगे कि ये किस चीज़ की साउंड है। फिफ्थ activity है बेटा, आप अपने आप को साफ रखने पर कोई पांच वस्तुएं जैसे तौलिया, कंघी आदि इकट्ठी करने और उनका उपयोग बताने के लिए बच्चों को प्रेरित किया। देखो बेटा आप अपने आप को साफ रखने वाले कोई पांच चीज़ें लोगे, कौन कैसे आप तौलिया ले सकते हो, टूथब्रश ले सकते हो, कंघी ले सकते हो, साबुन ले सकते हो, पानी ले सकते हो, कोई भी पांच चीज़ें लोगे जिससे आप उनके अपने उपयोग बताओगे कैसे कैसे हम इनको यूज करते हैं। सिक्स वाला activity है, कागज़ की पर्चियाँ पर नंबर एक, दो और तीन लिखकर एक कटोरी या टोकरी में रखें। आप बच्चे को उसमें से एक पर्ची खोलने को बोले। अब जो नंबर उस पर लिखा हो उसके बराबर वस्ते घर से ढूंढ कर लाने को कहें। जैसे दो नंबर आने पर बाथरूम से दो टूथब्रश लाने कहें इत्यादि। बेटा आप क्या करोगे, आपको क्या है इसमें एक कागज लोगे, पर्ची होगी जिसमें तीन नंबर लिखे होंगे, एक, दो और तीन, यानी वन, टू और थ्री। आप कटोरी में या एक टोकरी में रखोगे जिसमें से एक पर्ची निकालोगे, उस पर्ची पे जितना नंबर लिखा होगा उसके अकॉर्डिंग आप अपने घर में कोई भी चीज़ें आप लेके आओगे। जैसे दो लिखा है तो आप बाथरूम में से दो टूथब्रश लेके आओगे, जैसे वन लिखा है तो अंदर से एक टावल लेके आओ, ऐसे कोई भी ऑब्जेक्ट्स आप लेके आओगे। उसके बाद हमारे सेवेंथ activity, एक थैला या एक तकिया के कवर में कुछ फल और सब्जियां रख दें। आप बच्चों को उस थैले में से एक एक करके फल और सब्जियों को छू कर उन्हें पहचानने और अलग अलग करने और उनका अपना नाम बताने के लिए कहें। देखो बेटा इसमें क्या होगा, आप थैला लोगे या तकिए का कवर भी ले सकते हो कि उसमें बहुत सारी फल और सब्जियां डाल दोगे, जिसमें आप हाथ लगा लगा के यानी छू के पहचानना कि कौन सी सब्जी है और उस हाथ में उसका नाम बताओगे। वेजिटेबल सब्जियों को अलग करोगे और फलों को अलग करोगे। एट activity है हमारी, बच्चों को घर में उपलब्ध कुछ गिलास कटोरियों को एक दूसरे के ऊपर रखकर पिरामिड बनाने को कहें। देखो आप क्या करोगे बेटा, बहुत सारे गिलास और कटोरे लोगे, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर ऐसे इसको रखते चले जाओगे और क्या बन जाएगा वो पै क्या बन जाएगा, पिरामिड बनाने की कोशिश करोगे। जैसे हमारे बाउल है, ठीक है, आप बाल कटोरी को एक दूसरे के ऊपर कैसे रखेंगे, हमने जैसे कटोरी है यहाँ पर एक कटोरी रख दी, फिर यहाँ और कटोरी इसके ऊपर एक कटोरी रख दी, फिर हमने एक कटोरी रख दी, ऐसे हम ना कटोरी के ऊपर ऐसे रखते चले जाएंगे। ये सीक्वेंस से जैसे ये होता है, एक दो, फिर यहाँ ऐसे रखते सीक्वेंस बढ़ता चला जाता है, तो ये हमारा पिरामिड हो जाता है। उसके बाद देखो बेटा, उसके बाद हमने नेक्स्ट activity हमारी है नाइन activity. नाइन activity में आप क्या करोगे, इसमें एक चम्मच पर नींबू या छोटी गेंद रख कर बच्चे को दे। एक चम्मच पर नींबू या छोटी गेंद रखनी है और उस चम्मच को हाथ से पकड़कर नींबू या गेंद को बिना गिराए एक कमरे के कोने से दूसरे कोने तक आपको लेके चलना है। टेन activity, एक रस्सी लीजिए। आप रस्सी बनाने के लिए दुपट्टे चादर का इस्तेमाल भी कर सकते हो। रस्सी से ज़मीन पर गोल जिगजैग बना दे। आप बच्चों को इस पर चलने को कहें, लेकिन कोशिश करें कीजिए कि बच्चे का पैर रस्सी से हटना नहीं चाहिए। देखो बेटा आपको क्या कहना है, एक चादर ले सकते हो, रस्सी ले सकते हो, या दुपट्टा भी ले सकते हो। आपको फर्श पे क्या है, एक जिग जैग बनाना ऐसे, और इस पे आपको चलना है जिग जैग पे। नीचे आपको याद रखना है किस इस चादर या है जिग जैग से नीचे आपको बिल्कुल नहीं चलना है। चलो बेटा, ये हमारी वर्कशीट थी आपकी, हमारी जो holiday homework की है ये वर्कशीट हमारे फिनिश होती है। आपको अपने विंटर वेकेशन में होमवर्क करना। बाय बाय बेटा।